अहिन दोस्तों आप देखना शुरू कर चुके हैं बिहार टीबी अस्थावा थाना छेतरे के कठमंडू टोला में रवीवार को नीट के तयारी कर रहे एक छात्रे ने परिच्छा के दो घंटे पहले अपने कमरे में फासी लगार कर आत्मेहतिया कर लिया मिर्तक मिन्टू सिंग के 20 वर्ष पुत्र प्रियांशू कुमार है गटना के बाद घर में चीख पुकार मच गया परिजन के लोगों ने बताया के वा नीट की तयारी कर रहा था और आज ही नीट का परिच्छा देने के लिए जाना था इस विस थोड़ा अराम करने के लिए अपने कमरे में चला गया और दर्वाजा अंदर से बंद कर लिया काफी देर बाद जब दर्वाजा नहीं खुला तो परिजन खोलवाने का परियास किया मगर दर्वाजा नहीं खोला इसके बाद परिवार वालों ने कमरे के दर्वाजा तोड़कर अंदर दाखिल हुए त तो अंदर दरव दे नजर देखा सन रह गए चातरा का साव पंखे से लटका मिला परिवार परिजनों ने कमरे के सोसाइट नोसीर बरामत किया गया जिने लिखा है कि नीट का परिच्छा नहीं निकाल सकेंगे इसलिए आत्मेहतिया कर रहे हैं घटना की जनकारी मिलते ही अस स्थावा थाना पुलिस मोके पर पूँच कर सब को पोश्ट माटरम के लिए बिहार सीव सदा अस्पताल भेज दी है थाना दियाच ने बताया कि मामले में यूडी केस दर्ज कर अनुसदान्धा किया जा रहा है जुट अग्शाव जए निट काई उसका परिचह था रात को मतलब वो खाया पिया बारे बज़े लगबद उसको पापा बोले कि सब्ए निगे कर लिए उसके बाद उछ कि लिए उसके बाद कि परिशा देने जाना फेसक बर रहा है उसके बाद कि अंधर सफखास всё बहुंत दोड़ा गया उसको फिटा जी पढ़ने का देना इंज होगे प कुछ रिसपॉंस उदर से नहीं आया, छो नहां कि वो लेकर उचा होगा चिभ लागा Mmm तो पहले पटना में एक साल तयारी किया उसके बाद सकेंड एटेम्ट था तो घर में ही रहके तयारी करा था हूं प्रीपेस हैं अब उनके अंकल हुए एक्जाम कब था आजी तेक्जाम था उसका हम से जुड़े रहने के लिए और इसी परकार की ताजा खबरों को पाने के लिए हमारी यूट्यूब चैनल बिहार टेवी को सब्सक्राइब करें और तुरण नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले